नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में जो कि series clipper पर बेस्ड हैं। हमने शंट क्लिपर की काफ़ी प्रॉब्लम सॉल्व की थी। वहाँ पर हमने बैटरी इस जगह पर लगाई थी, बैटरी लगी हुई थी और यहाँ पर डायोड लगा हुआ था और आउटपुट हम डायोड और बैटरी के पैरेलल में ले रहे थे। तो उस समय जो बैटरी का अगर पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर होता था तो आप यहाँ पर मार्क करते थे पॉजिटिव साइड में, और नीचे होता था तो उस केस में नेगेटिव साइड में मार्क करते थे। लेकिन अगर केस कुछ इस टाइप से हो, अगर बैटरी यहाँ डायोड से पहले लगा दी जाती है, ये series clipper है आप देख रहे हैं, तो यहाँ पर अगर बैटरी इस तरीके से लगा दी जाती है तो फिर ऊपर ये मार्क किया जाएगा 5 वोल्ट या नीचे मार्क किया जाएगा। बेसिकली ये एक शॉर्टकट है जो मार्क करके आपको दिखाता हूँ मैं, this is the shortcut, जिससे आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी होती है। लेकिन एक्चुअल में ये मार्क मैं किस तरीके से करता हूँ, क्या तरीका है, वो आपको जानना जरूरी है। Because अगर कोई और प्रॉब्लम बन के आ जाती है तो उसमें आपको फिर दिक्कत हो जाएगी। बैटरी की अगर लोकेशन को चेंज कर दी जाए, अगर आपको कंसेप्ट नहीं पता है तो आप फिर कंफ्यूज हो सकते हैं। तो आइए हम जानते हैं कि मैं 5 वोल्ट ऊपर लगाऊंगा या नीचे लगाऊंगा, ये किस तरीके से लगाते हैं ये आपको समझना है। तो देखिए यहाँ प्लस है या माइनस है, बैटरी है तो इसका वोल्टेज फिक्स है, ठीक है। तो यहाँ मैं कह सकता हूँ ये माइनस फाइव वोल्ट है एक तरीके से, क्यों बैटरी है तो ये तो परमानेंटली यहाँ पे अवेलेबल है। अगर मान लीजिए मैंने इनपुट जीरो कर दिया, इनपुट वोल्टेज जीरो कर दिया, इनपुट वोल्टेज जीरो का मतलब क्या है, शॉर्ट कर दिया। अगर ये शॉर्ट कर दिया मैंने तो डायोड का जो पी टर्मिनल है वो माइनस फाइव पर है, ठीक है ना, और जो नेगेटिव होगा क्योंकि तो शॉर्ट हो जाएगा तो ये वोल्टेज यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा तरीके से, तो क्या होगा, डायोड है वो रिवर्स बायस होगा। तो जब वी आई जीरो है तो उस समय जो डायोड है रिवर्स बायस है, समझ में आ रहा है। अगर मैं वी आई को और नीचे करूंगा, वी आई को मैं कम करूंगा तो डायोड और ज्यादा रिवर्स बायस हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब नीचे जाने पर तो ये रिवर्स बायस होगा। अब आपको ये समझना है कि ये फॉरवर्ड बायस कब होगा। तो वी आई अगर मैं यहाँ बढ़ाना शुरू कर दूं, मान चलिए आपने यहाँ पे वन वोल्ट लगा दिया, ठीक है ना, तो वन वोल्ट सपोज इस तरीके से समझ लीजिए कि आपने यहाँ पर इस तरीके से एक बैटरी लगाई और ये वन वोल्ट हो गया, ठीक है ना, वन वोल्ट हो गया, तो ऊपर प्लस है माइनस है, तो एक्चुअल में ये इसे अपोज कर रहा है, अपोज कर रहा है कि नहीं। तो ये जो फाइव वोल्ट है, फाइव वोल्ट से घट के अभी कितना हो जाएगा, ये इसे अपोज कर रहा है तो ये माइनस फोर रह जाएगा। अगर आपने इनपुट वन वोल्ट कर दिया तो ये माइनस फोर हो जाएगा, इसका जो कंबाइंड इफेक्ट होगा दोनों बैटरी का वही हो जाएगा। टू करेंगे आप तो कितना रह जाएगा, ये माइनस थ्री हो जाएगा। ऐसे ही थ्री करेंगे तो माइनस टू। तो जब ये पांच हो जाएगा, इनपुट जैसे ही आप पांच करोगे तो ये दोनों आपस में इफेक्ट खत्म कर देंगे, जीरो हो जाएगा। तो मैं कह सकता हूं कि input V I greater than five volt होगा, जैसे ही फाइव से ज्यादा होगा तो ये पॉजिटिव टर्मिनल क्या हो जाएगा, पॉजिटिव वोल्टेज पर पहुंच जाएगा, ठीक है ना। तो डायोड क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड बायस। तो V I greater than five पर ये फॉरवर्ड बायस होगा और डेफिनेटली इससे नीचे क्या था, रिवर्स बायस था। तो हमें कहां पर मार्क करना चाहिए, V I greater than five, इसका मतलब ऊपर।
इधर फाइव वोल्ट, तो ऊपर ही हम मार्क करेंगे। तो बैटरी का अगर पॉजिटिव टर्मिनल इस साइड में है, इनपुट की साइड में, तो ऊपर ही आपको मार्क करना है। मैंने एक इधर भी केस लिया है, इसमें माइनस इधर रखा है, प्लस इधर। तो इस केस में इनपुट अगर इस तरीके से है तो आप कहां पर मार्क करोगे, नीचे, यहां पर आप माइनस फाइव वोल्ट पर मार्क करेंगे। क्लियर है? तो केस वन हो गया। सपोज हमने केस वन मान लिया, case first is V I greater than five volt, ठीक है ना। तो डायोड फॉरवर्ड बायस हो गया, फॉरवर्ड बायस हो गया तो act as short circuit, short circuit काम करेगा। तो आप ये डायग्राम बना सकते हैं, शॉर्ट करा दिया और यहाँ पर वी आई है plus minus plus minus five volt, ठीक है, और यहाँ से आप वी नॉट ले रहे हैं प्लस माइनस, ठीक है। तो आप के वी एल लगाएंगे इस तरीके से, तो minus V I plus five plus V naught is equal to zero. तो वी नॉट क्या हो जाएगा, V naught is equal to V I minus five. अब वी आई की आप वैल्यू नहीं रख रहे हैं, क्यों? वी आई एक्चुअली फिक्स नहीं है कुछ, वी आई वेरी कर रहा है, तो इसका जो आउटपुट होगा वो भी वेरिएबल होगा, इसी की तरह ही आएगा। अभी हम प्लॉट करेंगे तो उस केस में आप देखेंगे, केस टू में आप देखें, केस जो सेकंड है उसमें V I less than five volt की बात करेंगे, लेस देन फाइव होगा तो डायोड रिवर्स बायस होगा, रिवर्स बायस होगा तो act as open circuit. Clear है? ओपन सर्किट ही तरह काम करेगा तो ये ओपन हो जाएगा, यहाँ से ये ओपन हो गया तो उस केस में वी नॉट इज इक्वल टू क्या आएगा, जीरो आएगा। जब ये यहाँ से ओपन हो जाएगा तो वोल्टेज जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। तो दूसरे केस में ये हो गया। अब आप इसकी वेवफॉर्म बना लीजिए, तो वेवफॉर्म ये हो गया इनपुट और फाइव वोल्ट पर आपने मार्क कर लिया। तो जिस जगह पर ये कट कर रहा है, ये हम यहाँ पे आउटपुट के लिए बना रहे हैं, जिस जगह पे कट कर रहा है उससे आप डॉटेड लाइन प्लॉट कर लेंगे। क्लियर है? ऐसे यहाँ पर, ठीक है। तो ये वाला रीजन है वो ग्रेटर देन फाइव के लिए हो गया, ये दोनों, और बाकी पोर्शन बचा हुआ है वो लेस देन फाइव के लिए हो गया, ठीक है। तो लेस देन फाइव देखिए, लेस देन फाइव पर जीरो है तो लेस देन फाइव वाला है उसे हम जीरो पहले कर देंगे, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा और ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इस जगह पर अब क्या आएगा आउटपुट, जब ग्रेटर देन फाइव है तो आउटपुट आ रहा है वी आई माइनस फाइव। तो ग्रेटर देन फाइव है इसका मतलब वी आई फाइव होगा। और इस जगह पर जब वी आई फाइव पुट करोगे तो वी नॉट क्या आएगा, जीरो, इसका मतलब जीरो है। अब आपने इसे बढ़ाया, ये मैक्सिमम कहां तक जा सकता है, टेन वोल्ट तक। तो इसका आउटपुट जो मैक्सिमम जाएगा कहां तक जाएगा, ten minus five that means five तक, मैक्सिमम फाइव तक जाएगा। सपोज ये फाइव वोल्ट है तो यहीं तक जाएगा, ठीक है। तो जो इनपुट है वो धीमे धीमे बढ़ रहा है, यहाँ से फाइव से सिक्स होगा, सेवन एट नाइन टेन, इस तरीके से। जिस तरीके से यहाँ पे बढ़ रहा है ये भी इसी तरीके से बढ़ेगा। तो हमें आउटपुट इस तरीके से मिलेगा, ऐसे बढ़ेगा फिर घटेगा, ये हो जाएगा। सेम इस केस में ये, दिस इज द आउटपुट। तो आई थिंक आपको समझ में आया होगा किस तरीके से करेंगे। इस केस में क्या हो जाएगा, इस केस में आप देख लीजिए, क्लियर है। इस केस में हम नेगेटिव मार्क करेंगे, ठीक है। तो केस दो हो जाएँगे, case one V I is greater than minus five volt. तो greater than minus five volt होगा जब वी आई, तो उस केस में डायोड फॉरवर्ड बायस होगा, ठीक है ना। क्योंकि अगर यहाँ पे जीरो भी लगाते हैं उस केस में भी आप देख रहे हैं पॉजिटिव इसके पॉजिटिव से कनेक्टेड डायोड फॉरवर्ड बायस है। तो greater than minus five volt लगाने पर डायोड फॉरवर्ड बायस होगा, फॉरवर्ड बायस होगा तो act as short circuit, short circuit की तरह काम करेगा। फाइव वोल्ट और इसे वी आई कह दिया, प्लस माइनस के वी एल लगाया, माइनस वी आई प्लस और प्लस नहीं होगा या माइनस प्लस है तो ये minus five plus V naught is equal to zero. तो वी नॉट इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, वी आई प्लस फाइव। तो बैटरी का आपने पोलैरिटी चेंज कर दिया, इस वजह से ये अब इसे सपोर्ट कर रहा है वी आई प्लस फाइव, ठीक है। केस टू, केस टू में V I less than minus five volt, less than minus five volt हो जाएगा तो डायोड रिवर्स बायस हो जाएगा। मतलब माइनस सिक्स सिक्स तरीके से यहाँ लगा दिया, माइनस सिक्स आप यहाँ पे लगा दोगे तो ये नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है ना। ये नेगेटिव पे आ जाएगा, पॉजिटिव पे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा रिवर्स बायस। रिवर्स बायस होने पर वी नॉट क्या आ जाएगा, V naught is equal to zero, ये ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। ये ओपन होने पर तो आउटपुट वोल्टेज जीरो हो जाएगा। तो इस केस में आप देखिए इनपुट आउटपुट की जो करेक्टर जो वेव फॉर्म्स हैं वो कैसे प्लॉट होगी। वी आई है, वी नॉट, तो यहाँ पर हम नेगेटिव में शो करेंगे माइनस फाइव वोल्ट, ठीक है। तो जिस जगह ये कट कर रहा है उस जगह आपने लाइंस ड्रॉ कर लिए, ठीक है। तो लेस देन माइनस फाइव है तो इसका मतलब इस केस की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर आउटपुट क्या है, जीरो है, तो आपने मार्क कर दिया ये जीरो है। और बाकी में क्या है, बाकी जगह पर वी आई प्लस फाइव है। जब वी आई यहाँ पर जीरो है इसका मतलब उस केस में आउटपुट क्या होगा, फाइव होगा। तो हमने एक यहाँ पर मान लीजिए फाइव वोल्ट की लाइन और बना ली कि जब ये ज़ीरो होगा तो उस समय आउटपुट क्या होगा, फाइव होगा। तो फाइव से स्टार्ट होगा आउटपुट एक तरीके से, ठीक है ना। ये जा रहा है मैक्सिमम कहाँ तक, टेन वोल्ट तक जा रहा है। अगर इनपुट में मैंने यहाँ पे टेन रखा है ये, तो मैक्सिमम ये टेन तक जा रहा है। तो फाइव प्लस टेन कितना हो जाएगा, फिफ्टीन। तो ये जाएगा फिफ्टीन वोल्ट तक। क्लियर है? तो ये फिफ्टीन हो जाएगा। उसके बाद ये ज़ीरो है, ज़ीरो पर आप देखें तो ज़ीरो पर जैसे ये पहुंचेगा इस जगह पर, तो ज़ीरो पर जब वी आई ज़ीरो आप रख दोगे तो वी नोट क्या होना चाहिए, फाइव होना चाहिए। इसका मतलब इस पॉइंट पे आके ये फाइव पे ही आ जाना चाहिए वापस, तो इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। और माइनस फाइव अगर मैं वी आई रख दूंगा तो उस समय जीरो हो जाना चाहिए, तो इस पॉइंट पे आके ये जीरो हो जाना चाहिए, तो कुछ इस तरीके से। सिमिलरली यहाँ पर भी आप करेंगे, ये ऐसे जाएगा और फिर इस तरीके से ये इसका आउटपुट होगा। तो I think आपको क्लिपर समझ में आया होगा। आप इसकी किसी भी टाइप की कोई प्रॉब्लम आ जाए उसे आप कर पाएंगे। Thank you.